नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 20 June सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की द्वितीया है और आज का वार है मंगलवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पुनर्वसु नक्षत्र रात्रि दस बज के छत्तीस मिनट तक रहेगा, आगे पुष्य नक्षत्र आ जाएगा। योग ध्रुव है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, तो कोई अच्छे कार्य करने हैं तो इस दिन का पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। करण कौलव है दोपहर एक बज के आठ मिनट तक, उसके बाद में तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तेईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के इक्कीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद तीन से साढ़े चार बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पर इसमें नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज ग्यारह बज के चौवन मिनट से दोपहर बारह बज के पचास मिनट के बीच में है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझ के सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह आठ बज के ग्यारह मिनट और सुबह नौ बज के छह मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों उत्तर दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दीजिए। जाना अत्यंत आवश्यक हो, अनिवार्य यात्रा हो तो फिर इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, उत्तर की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा गुड़ खाकर पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि मैं इस दिशाशूल की तरफ जा रहा हूं, मेरे साथ चलें, यात्रा को शुभ बनाएं। ऐसा करेंगे तो यात्रा बहुत ही शुभ, सुरक्षित, मंगलमय हो जाएगी, कार्य सिद्ध होगा, दिशाशूल बिल्कुल परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक। ये वो कालखंड है जो बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ और योग कारक है। तो अच्छे एफर्ट्स कर रहे हैं तो इस समय में करेंगे तो सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, दोपहर बाद तीन बज के अट्ठावन मिनट तक। आगे चंद्रमा कर्क राशि में यानी अपनी खुद की राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये जो दिन है सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले ध्यान रखें कि उनकी कोई गलती आज सामाजिक लांछन में ना बदल जाए। और वृष राशि वाले धन लाभ के साथ साथ पा रहे हैं आज अच्छा सपोर्ट सिस्टम। मिथुन राशि वाले भ्रम से बाहर निकलकर लेंगे कोई ठोस निर्णय। कर्क राशि वाले किसी भारी समस्या से बाहर आते हुए दिखाई देंगे। सिंह राशि वाले अपने लालच पर रखें नियंत्रण, संतोष रखेंगे तो आज नुकसान से बच जाएंगे। कन्या राशि वाले भाग्य से पाएंगे जबरदस्त कैरियर का अवसर। और तुला राशि वाले मन पवित्र रखें तो पा सकते हैं जीवन का स्वर्णिम अवसर। और वृश्चिक राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए दिखेंगे। धनु राशि वाले अपने जीवन साथी से विवाद ना करें वरना स्थिति बिगड़ सकती है।
मकर राशि वाले किसी पुराने विवाद, लड़ाई झगड़े को सुलझाते हुए नजर आएंगे। और कुंभ राशि वाले जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें, वरना हो सकता है बड़ा नुकसान। मीन राशि वाले घर के विवाद को सूझबूझ से सुलझा लेंगे आज और रिलीफ फील करेंगे। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। एक बहुत ही सुंदर श्लोक शास्त्रों में आता है जो जीवन का एक महत्वपूर्ण संदेश हमें देता है दर्शकों, जो इस प्रकार है कि केयूरा न भूषयंती पुरुष हारा न चंद्रोज्ज्वलः, न स्नानम न विलोपनम न कुसुमम नालंकृता मूर्धजा, वान्ये का सम अलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धायते शीयन्ते खलु भूषणानि सततम वाग्भूषणम भूषणम। अब देखिए कितनी सुंदर बात कही गई है श्लोक के माध्यम से कि बाजूबंद, बाजूबंद होता है एक गहना होता है जो यहाँ बाजू में पहना जाता है, तो बाजूबंद पुरुष को शोभित नहीं करते हैं और ना ही चंद्रमा के समान उज्जवल हार पुरुष को शोभित करता है। ना स्नान, ना चंदन, ना फूल, ना सजे हुए केश ही शोभा बढ़ाते हैं किसी पुरुष की। केवल सुसंस्कृत प्रकार से धारण की हुई वाणी उसकी सुंदर प्रकार से शोभा बढ़ाती है। साधारण आभूषण नष्ट हो जाते हैं, वाणी सनातन आभूषण है। अब इसमें समझिए कि हमारे पूर्वजों ने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को कितना महत्वपूर्ण माना और आज का आधुनिक विश्व और व्यापारिक अध्ययन के जो मैनेजमेंट के प्रतिष्ठान हैं, जो एमबीए करवाते हैं या कोई भी बिजनेस मैनेजमेंट करवाते हैं, वो भी ये मानते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल्स अगर अच्छा हो तो व्यक्ति जीवन में अवश्य सफल हो जाता है। इसलिए अपनी वाणी, अपने शब्द संग्रह, इन पर विशेष ध्यान दें, प्रस्तुतिकरण को निखारते रहें। यह आज की ज्ञान चर्चा का सार है। दर्शकों, आप करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से और तेज गति से अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी लोग बंदरों को सवा किलो गुड़ और सवा किलो चना खिलाइए और 27 पाठ संकट नाशक हनुमान स्तोत्र का कीजिए और साथ ही शाम को 5 छोटे-छोटे बच्चों को लाल रंग की मिठाई वितरित कर दीजिए। तो आने वाला पूरा वर्ष आपका सुख, शांति, ईश्वरीय अनुकंपा, हनुमान जी की कृपा से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, बहुत बार ये होता है कि पूरा का पूरा मकान, निवास स्थान या फ्लैट वास्तु के विरुद्ध बन जाता है, यानी वास्तु के जो नियम सिद्धांत है उसके विपरीत बन जाता है और आप किसी भी हालत में उसमें सुधार नहीं कर सकते क्योंकि तोड़फोड़ बहुत ही महंगी पड़ जाती है। तो ऐसी किसी स्थिति में अगर आप फंसे हुए हैं तो महावास्तु मंत्र का जाप और कूर्म देवता यानी महाविष्णु भगवान का जो कूर्म अवतार हुआ था उनकी पूजा करनी चाहिए। इसके लिए सबसे पहले लाल चंदन और केसर कुमकुम मिलाकर एक शुद्ध किए हुए स्थान पर कछुए की आकृति बना लें। शुद्ध यानी गंगा जल से उसे शुद्ध करें स्थान पे और इस अनामिका उंगली से कछुए की आकृति बनाएं। कछुए के मुख की ओर सूर्य और पूंछ की ओर चंद्रमा बना लें।
इस प्रकार बनाना अगर आपको कठिन लगता हो तो धातु का बना हुआ कछुआ भी आप लाकर उसका पूजन कर सकते हैं। फिर पंचोपचार से इनका पूजन करें, गंगा जल या समुद्र का जल अर्पित करें, भूमि पर ही आसन बिछाकर लाल चंदन की माला से पांच माला का जाप इस बहुत ही विशेष मंत्र का करें। फिर चमत्कार देखिए। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम ह्रीम कुर्माय वास्तु पुरुषाय स्वाहा। ओम ह्रीम कुर्माय वास्तु पुरुषाय स्वाहा। जाप पूरा होने के बाद में घर, निवास स्थान या जो भी फ्लैट आपका है उसमें चारों ओर एक कछुए का छोटा सा निशान बना दें। ऐसा अगर आप करेंगे पूरी तरीके से वास्तु दोष से ग्रसित घर भी दोष मुक्त हो जाता है। दिशाएं नकारात्मक प्रभाव नहीं दे पाती हैं, ऊर्जा परिवर्तित हो जाती है, ग्रह वास्तु आपको शुभ फल देने लगते हैं, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। आप कीजिए और इसका चमत्कार देखिए। ऐसे ही यदि आपको लगता है कि आपके घर में कोई अदृश्य शक्ति है, कोई नेगेटिविटी है, किसी प्रकार की बाधा है, हमेशा एक भारीपन बना रहता है, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, लगातार आपके कार्य बिगड़ते जा रहे हैं, ऐसी स्थिति में या नजर दोष लग गया है, दृष्टि दोष लग गया है, तो भी आप कूर्म भगवान की पूजा करें, उनके कछुए के स्वरूप को, उनकी मूर्ति को मूली बांध दें, लाल कपड़े में उसे बंद करके धूप दीप करें और फिर इस विशिष्ट मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र है ओम हांग ग्रीम कुर्मासने बाधाम नाशे नाशे ओम। मंत्र फिर से समझते हैं, ओम हांग ग्रीम कुर्मासने बाधाम नाशे नाशे ओम। रात्रि के समय इसे द्वार पे रख दें, यानी जो मूर्ति आपने कपड़े में रखी इसे द्वार पे रखें और सुबह इसे नदी में प्रवाहित कर दें। और अगर नदी आपके आसपास नहीं है तो किसी मंदिर में स्थित पीपल के वृक्ष की जड़ में गाड़ दें। इससे घर में शीघ्र ही शांति स्थापित हो जाती है, सुकून का वातावरण बन जाता है और जो नेगेटिविटी, भारीपन, नजर दोष, दृष्टि दोष कुछ भी था वो सारा आपके घर को त्याग देता है। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको बहुत भारी समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, आपके गृह वास्तु को भी सुधार रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक सुधीर सिंह जी की भरतपुर से। सात जनवरी उन्नीस सौ तिरासी का इनका जन्म है, सुबह पांच बज के सैंतालीस मिनट का भरतपुर में। प्रश्न किया है, राजनीति में योग बताइए। देखिए सुधीर जी, बहुत ही प्रबल राजयोग संपन्न पत्रिका है आपकी। लग्न में भाग्य सूर्य, उच्च का पंचमेश मंगल आपकी जन्म पत्रिका में है, एकादश में उच्च का शनि आपके यहाँ स्थित है, तो निश्चित रूप से ये आपको लेकर जाएंगे राजनीति में और सफल भी करेंगे। लेकिन संभवतः आपको जन्म स्थान से दूर जाकर आपका भाग्य चमकाना पड़ेगा। साथ ही गुरु ग्रह के जाप और विष दोष की शांति, ग्रहण दोष की शांति आप अवश्य करवा लीजिए, वरना राजनीति में आप षड्यंत्र का शिकार हो जाएंगे। मार्च सन दो हज़ार उनतीस से आपको राजनीति में आशातीत सफलता निश्चित रूप से मिलने लग जाएगी। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है बांसवाड़ा से हमारे दर्शक अमर सिंह जी की। ग्यारह मई उन्नीस सौ सत्तानवे का इनका जन्म है, सुबह पांच बज के सैंतालीस मिनट का जन्म है, बांसवाड़ा। प्रश्न किया है, नौकरी कब लगेगी?
देखिए अमर सिंह जी, आपके जन्म पत्रिका में सरकारी उच्च पद का योग है। आप जुडिशियल या फिर प्रशासनिक सेवा की कोशिश कीजिए। न्यायिक सेवा में भी आपकी नौकरी लग सकती है अगर आपने लॉ कर रखी है, नहीं तो प्रशासनिक सेवा में जॉब आपकी लग जाएगी। जुलाई सन 2024 से जून 2025 के मध्य में आपकी नौकरी लगने के योग बन रहे हैं। उत्तम फल प्राप्ति के लिए गुरु ग्रह के सात गुना जाप करवा लीजिए, एक अच्छा सा पुखराज धारण कर लीजिए, बहुत बड़ा लाभ होगा आपको। तो दर्शकों, ये था आज का panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा सत्संग में हमने समझाया कि कम्युनिकेशन स्किल्स, वाणी और ज्ञान की क्या महत्व है, उस अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को सुखी समृद्ध भगवत में बनाएंगे, एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों जो हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं वो लेते हैं 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। अब कौन सी रीडिंग होगी आपकी या कौन सा होगा आपका मूलांक, ये जानने के लिए मैं आपको एक उदाहरण देके समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 24 यानी कि 24, तो 2 और 4 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 6, तो 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 20 June 2023 और आज की जो तारीख है नंबर 2, क्योंकि हम 0 को नहीं लेंगे यहाँ पर, तो नंबर 2 के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं चंद्रमा, जो कि हमारे मन के कारक होते हैं और जल तत्व होते हैं, जो सबसे ज्यादा इमोशनली और हमें भावुकता से, हमारे मेंटली हमें पूरी तरह से हमारे ऊपर अपना इफेक्ट डालते हैं। तो आज के कार्यक्रम में हम जानेंगे कि 1 से लेकर 9 मूलांक तक इनका क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। लेकिन आप तो जानते ही हैं कि पिछले कुछ दिनों से हम हमारी एक्चुअल आध्यात्म को, अपने आप को किस तरीके से हम सोलफुली हाईलाइट करें, सोलफुली अपने आप को किस तरह से हम अपग्रेड करें, इस विषय पे हम काम कर रहे हैं और वो पूरे लॉजिक के साथ। तो आज के दिन हम जिस चक्र की बात कर रहे हैं, आज हम बात कर रहे हैं हमारे मणिपुर चक्र की। मणिपुर चक्र जो होता है इसका रंग होता है पीला, जो सुनहरा पीला रंग होता है, ये होता है मणिपुर चक्र का। और ये जो चक्र है ये हमारी नाभि के 2 आंगुल ऊपर विराजमान होता है। और ये जो चक्र है कहीं ना कहीं से नाभि चक्र भी कहा जाता है, क्योंकि नाभि के बिल्कुल साथ ये लगा हुआ होता है। और जिन लोगों का जो ये चक्र है ये पूरी तरह से कहते हैं कि आ, आ, बिल्कुल भी संतुलित नहीं है या पूरी तरह से ये डेड अवस्था में है, तो ऐसे में ऐसे लोगों के साथ क्या होता है कि डाइजेस्टिव सिस्टम, क्योंकि जो चक्र है हमारा ये हमारे पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है। और जो मैं आपसे बात कर रही हूँ इन सभी चीज़ों को आप योग में, है ना, आप योग की किसी भी पुस्तक, अच्छी पुस्तक में आप देख सकते हैं, आप हमारे शास्त्रों में, हमारे वेदों में इस विषय के बारे में जान सकते हैं, जहां पर वास्तविकता में हमारी आध्यात्मिकता को हमारे भीतर से ही जोड़ा गया है। जिन चीजों को हम बाहर खोज रहे हैं वो वास्तविकता में हमारे भीतर है। तो हमारा जो ये चक्र है, ये चक्र यानी कि मणिपुर चक्र, ये हमारी जिंदगी के महत्वपूर्ण निर्णय हम जो लेते हैं उसके ऊपर अपना पूरा प्रभाव डालता है। यदि ये चक्र पूरी तरह से मजबूत है, पूरी तरह से जागृत है और बैलेंस है, तो क्या होता है कि व्यक्ति बहुत बहादुर होता है, सही समय पर सही निर्णय ले पाने में सक्षम होता है। साथ ही साथ हम कभी ऐसा होता है, आपने देखा होगा कि कभी सदमा लग जाता है या हम किसी बात पे डर जाते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको कि ऐसा महसूस होता है, ज़्यादातर लोगों को, कि हमें इस वक्त वॉशरूम जाना चाहिए, तो वो सारा की सारा जो डर है, जो भय की ऊर्जा है, वो हमारे इसी चक्र पे आके स्टोर हो जाती है। और अगर वो स्टोर होके ब्लॉक कर देती है हमारे चक्र को, तो फिर डाइजेस्टिव सिस्टम को पूरी तरह से इफेक्ट कर सकती है। तो यदि आपको अपने आप को पूरी तरह से स्वस्थ रखना है, विशेष तौर पर डाइजेस्टिव सिस्टम से, और अगर आप अपने आप को आध्यात्मिक रूप से भी उन्नत करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको पूरी कॉन्फिडेंटली आप अपनी चीजों को करें, आप अपने हर काम को, अपने कम्युनिकेशन को, हर चीज को आप कॉन्फिडेंटली करें, तो आप अपने इस चक्र को जागृत कीजिए। इस चक्र का जो बीज मंत्र होता है, इस चक्र का बीज मंत्र होता है, उसे कहते हैं रम, र के ऊपर अंक की बिंदी। तो जितने भी लोग, अगर हम हनुमान जी की उपासना करते हैं, हम भगवान श्री राम की उपासना करते हैं, उनका नाम अगर हम जाप करते हैं, तो हम अपने इस चक्र को जागृत करते हैं। अगर आप इसे किसी पर्टिकुलर रिलीजन से भी ना कनेक्ट करें तो आप रम का उच्चारण कर सकते हैं। रम के उच्चारण से भी ये चक्र जागृत हो जाता है, जो हमारी लाइफ में एक करेज, एक ब्रेवरी हमें प्रदान करता है। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं आज और जानते हैं मूलांक एक के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन एक तो आपको लव कंपैशन में रहना है कंप्लीटली। आज के दिन हर व्यक्ति, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, हर किसी के अंदर ये मदर एनर्जी होती है और आपको स्पेशली गाइड किया जा रहा है कि आज ये मदर एनर्जी आपकी बहुत स्ट्रांग सुरक्षा करने वाली है। हो सकता है कि आपके आसपास के लोग कहीं ना कहीं आपका दिल दुखाएं या आपको एक बैड फील कराएं, लेकिन आज के दिन आपको क्या करना है कि एक माँ जिस प्रकार से अपने बच्चे को तुरंत माफ कर देती है, ठीक उसी प्रकार से अपने भीतर प्रेम और करुणा के भाव को रखना है। और ऐसे लोगों को, फिर वो चाहे आपके वर्क प्लेस में हो चाहे आपके घर पर हो, आपको तुरंत ही उन्हें माफ कर देना है। और आपको डिवाइन क्या कह रहा है, अगर आप ऐसा करते हैं so don't worry, you are completely protected. आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, अनडाइंग लव का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपका जो कनेक्शन है यूनिवर्स के साथ बहुत स्ट्रांग रहने वाला है। आज के दिन कहीं ना कहीं आप लोगों के साथ अभी तक आपने जो एक अच्छा व्यवहार किया है, आपने लव और कंपैशन का जो व्यवहार किया है, आपने लोगों को सपोर्ट किया है, आपने उन्हें जो मोटिवेट किया है, उसका एक बहुत अच्छा परिणाम, एक बहुत अच्छा रिजल्ट आज आपको ब्लेसिंग के रूप में प्राप्त होने वाला है। हो सकता है कि आज आप आकस्मिक रूप से आपको किसी प्रकार का धन लाभ हो जाए, या आपका कोई रिलेशनशिप अगर आपको लगता था पूरी तरह से टूट चुका है, अब आगे नहीं बढ़ सकता है, सडनली वो रिलेशनशिप जो है रिन्यू हो जाए, तो कुल मिला के आज आकस्मिक ऐसी कोई ब्लेसिंग आपको प्राप्त हो सकती है, ऐसी कोई मिरेकुलस घटना आपके साथ घटित हो सकती है। लेकिन आपको क्या कहा जा रहा है, ये सब किसका परिणाम है, जो भी आपने गुड डीड्स की हैं। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, ये मानिया का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास आने वाली है और आपको आपके कार्य क्षेत्र में विशेष तौर पर, क्योंकि ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये आपके करियर में आती दिखाई दे रही है कि पिछले कुछ समय से आप जिस भी विषय का इंतजार कर रहे थे, जिस गुड न्यूज का इंतजार कर रहे थे ना, स्पेशली अपने करियर में, तो आज के दिन आपको वो जरूर मिल सकती है। आज के दिन कोई एक ऐसा व्यक्ति आपको सहयोग करेगा, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपके समक्ष आएगी जो आप काफी दिन से जिसका इंतजार कर रहे थे और आपको लगेगा कि ये कार्य करते ही मैं अब जो अपनी लाइफ में दो कदम आगे बढ़ जाऊंगी या अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ जाऊंगी, तो ऐसी कोई चीज आज आपके साथ आपके समक्ष आएगी, उसे दिल खोल के रिसीव करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, इजी डज का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी भी तरह की हड़बड़ी आपको नहीं करनी है। आज के दिन जितना हो सके उतना शांत भाव से अपना काम करें, क्योंकि जितना ज़्यादा हड़बड़ी आप करेंगे उतना ही अधिक नुकसान आप झेलेंगे। आज के दिन आप थोड़ा मानसिक रूप से और भावनात्मक रूप से भी बहुत भारीपन महसूस कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा कुछ आज आपके दिमाग में विचार आएंगे और आप उसी को सुलझाने में लगे रहेंगे। ओवर थिंकिंग जिसे मैं कहूँ, आज आपके साथ वो होने वाला है। तो आप क्या करें, जितना हो सके मेडिटेशन करें, ओम का जाप करें, अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करें और प्लीज़ किसी भी काम में हड़बड़ी ना करें।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती बता रही हैं क्वाइट टाइम। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा शांत रहने की ज़रूरत है। आज के दिन अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और कोई भी प्रतिक्रिया देने से पहले, किसी को जवाब देने से पहले आज आपको स्वाध्याय कर लेना चाहिए। कहते हैं ना, पहले सुनो, फिर घुनो, फिर मनो और फिर उसको धुनो और कहो। तो आपको उतने ही स्टेप्स को फॉलो करना है किसी भी बात को कहने से पहले। आप हो सकता है आज आप जो कहें आपकी बातों को अन्यथा ले लिया जाए तो जबरदस्ती का स्ट्रेस आपके ऊपर आ सकता है। इस चीजों को अवॉइड करें। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, बाउंड्रीज का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन क्षमता से अधिक कार्य का बोझ अपने ऊपर बिल्कुल भी ना रखें। उतना ही काम करें जितना कि करने में आप सक्षम हो। अगर आप कार्य से, कार्य को करेंगे और एक काम भी पूरा नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं खुद ही स्ट्रेस में आ जाएंगे। तो काम के बोझ को अपने ऊपर लेने से बिल्कुल दूर रहें और स्पष्ट रूप से ना कहें। कोई कार्य अगर आप नहीं कर सकते हैं तो स्पष्ट रूप से आप ना कह दें और उस कार्य के लिए आप दूसरों की सहायता ले लें। आपको ये भी कहा जा रहा है कि जो आपके पेंडिंग काम हैं उन्हें आज आप पूरा पहले निपटा लें, उसके बाद आप किसी नए कार्य पे आगे बढ़ें। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए माँ भगवती हमें बता रही हैं सीक्रेट स्पेस। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी धर्म कर्म में आस्था रहने वाली है, धार्मिक यात्रा का योग भी बन रहा है। कुल मिला के ऐसी परिस्थितियां आज आपके समक्ष बनने वाली हैं जहां आपका भगवान पर जो आपका विश्वास है वो बहुत अधिक बढ़ जाएगा। कुल मिला के आज जो है आप अपनी हर चीज को परमात्मा पे सरेंडर करेंगे और आज आप उन्हीं के ऊपर सब कुछ सरेंडर करते हुए अपने कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। अगर मूलांक सात के वो जातक जो कि आध्यात्मिक रूप से कार्य कर रहे हैं, आध्यात्मिक उन्नति के लिए कार्य कर रहे हैं, तो यकीन मानिए आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है और परमात्मा की विशेष तौर पर माँ भगवती की कृपा आज आपको प्राप्त होने वाली है। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है साइकिल्स एंड रिदम का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन ऊर्जाओं का उतार चढ़ाव बना रहेगा। कभी आप बहुत अच्छा महसूस करेंगे, कभी आप बहुत डल फील करेंगे, लेकिन आपको परमात्मा क्या कह रहा है, accept it because this is a part of life. हर समय तो खुशी खुशी होगी तो कभी दुख का एहसास नहीं होगा, और हर समय दुख होगा तो कभी हम सुख का एहसास नहीं कर सकते। तो ये it is a part of life, एक साइकिल है। इस चीज को आप एक्सेप्ट करें, स्वीकार करें, क्योंकि आज के दिन की ऊर्जा आपकी ऐसी ही रहने वाली है।
एक ऊपर नीचे ऊपर नीचे, कभी आपका मन बहुत अच्छा होगा, कभी बहुत डाउन फील करेंगे, ऐसा रहेगा, बट ये सामान्य सी चीज़ें हैं। कोशिश करना है कि जब भी आप बहुत डाउन फील करें या जब भी बहुत हाई फील करें तो कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें। ऐसे समय कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 20 जून 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमें कहा जा रहा है मां सरस्वती की कृपा आपके साथ है। आज मां भगवती की कृपा इस रूप में आपके साथ है कि आप जो भी कोई कार्य करेंगे आपकी क्रिएटिविटी आपको भीड़ से अलग बनाएगी। विशेष तौर पर अगर आप कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो कि आर्टिस्ट हैं, या अगर आपका काम लिखने का है, कहीं ना कहीं आपका काम डिजाइनिंग का है, क्रिएटिविटी का है, तो आज का दिन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। माँ की पूरी कृपा बनी रहेगी आपके साथ। और चूंकि देखिए दोस्तों, आज हमने जो बात की है हमारे मणिपुर चक्र की, तो कहीं ना कहीं हमारी जो क्रिएटिविटी है, हमारी जो करेजियसनेस है, वो भी इस चक्र के ऊपर काफी कुछ निर्भर करती है। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।